नमस्कार दोस्तों, मैं Girraj नंदर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel GM nursing tutorial में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूं जो INC का बड़ा फैसला है, indian nursing council का जो बड़ा फैसला आया है उसके बारे में हम आज के इस वीडियो को डिस्क्राइब करेंगे कि 75 साल बाद नर्सिंग के पाठ्यक्रम में जो बदलाव किया गया है वो क्या है। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम उन्हीं सभी टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं कि जो जो उन्होंने राइट्स बताए हैं, क्या क्या चेंजेस किए गए हैं जो नर्सिंग के पाठ्यक्रम में, तो वही हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो फ्रेंड्स, बने रहिएगा हमारे साथ, करते हैं वीडियो को स्टार्ट। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूलें और हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिए। सो फ्रेंड्स, बने रहिएगा हमारे साथ, करते हैं वीडियो को स्टार्ट। जो भी बदलाव हुए हैं सो फ्रेंड्स आइए जानते हैं उनके बारे में। नर्स मतलब ऐसा कोई जो ज़रूरतमंद की देखभाल कर सके। भारत में नर्स बनने के लिए bsc nursing की पढ़ाई करनी होती है। 1947 के बाद पहली बार इस कोर्स में बड़े बदलाव हुए हैं। यह बदलाव indian nursing council INC ने किए हैं। बताया गया है कि जनवरी 2022 में यह बदलाव लागू हो जाएंगे। इस संशोधित पाठ्यक्रम का उद्देश्य पूरे भारत में नर्सिंग शिक्षा में एक रूपता लाना है। आइए जानते हैं कि इन बदलावों के बारे में और भी अच्छे तरीके से जानते हैं कि आखिरकार जो INC ने चेंजेस किए हैं पाठ्यक्रम में वो क्या-क्या हैं। सो फ्रेंड्स, बने रहिएगा हमारे साथ, आगे बढ़ते हैं। medical ethics, forensic, informatic पाठ्यक्रम में शामिल, ये तीनों चीज़ें friends, medical ethics, forensic and informatic पाठ्यक्रम अब नर्सिंग में ऐड किए जाएंगे। medical ethics यानी कि चिकित्सा नैतिकता को भी अब नर्सिंग की पढ़ाई में शामिल किया गया है। अब तक केवल एमबीबीएस के छात्रों को medical ethics पढ़ाए जाते थे, अब नर्सिंग के छात्र भी यह पढ़ेंगे। इसके अलावा forensic नर्सिंग और नर्सिंग इंफॉर्मेटिक्स को भी पाठ्यक्रम में शामिल किया गया है। सो फ्रेंड्स, इसका एक ही समराइज है कि जो नर्सिंग का सिलेबस था, नर्सिंग का जो पैटर्न था, उसमें medical ethics, forensic and informatics पाठ्यक्रम को भी ऐड कर दिया गया है। सो फ्रेंड्स, इसके अलावा नए पाठ्यक्रम में अब योग्यता प्राप्त करने पर अधिक जोर दिया जाएगा। इस वजह से क्रेडिट आधारित सिस्टम लागू किया जाएगा। यह सब कुछ सेमेस्टर पैटर्न पर ही आधारित होगा, बस परीक्षाओं में नंबर की बजाय क्रेडिट दिए जाएंगे। अब ये फ्रेंड्स क्रेडिट किस बेसिस पर दिए जाएंगे यह तो तभी पता चलेगा जब यह पद्धति अप्लाई हो जाएगी। बताया जा रहा है कि जनवरी 2022 से यह शिक्षा नीति भी लागू की जाएगी, जो कि नर्सिंग पैटर्न में जो भी नर्सिंग पाठ्यक्रम में चेंजेस हुए हैं वो सभी अप्लाई जनवरी 2022 से हो जाएंगे। सो फ्रेंड्स, I hope आपको यह इन्फॉर्मेशन थोड़ी बहुत भी हेल्पफुल रही होगी। आपको यदि कुछ भी हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इसके अलावा फ्रेंड्स, सिमुलेशन पद्धति भी अप्लाई की जाएगी। INC के सदस्य प्रोफेसर रॉय के जॉर्ज ने अंग्रेजी अखबार द हिंदू से बातचीत में कहा कि पाठ्यक्रम में हुआ परिवर्तन नर्सिंग शिक्षा की गुणवत्ता को बढ़ाएगा। उन्होंने बताया कि कि जो नया पाठ्यक्रम है, नर्सिंग पाठ्यक्रम है, इसके आधार पर सिमुलेशन आधारित प्रशिक्षण को विशेष महत्व दिया जाएगा, जिसका मतलब है कि प्रैक्टिकल का 10 फीसदी हिस्सा सिमुलेशन लैब में पढ़ाया जाएगा। इसका मतलब क्या है कि फ्रेंड्स कि जो भी आपका सिलेबस है, जो भी आपका प्रैक्टिकल वर्क है, उसमें से जो सिलेबस का दस फीसदी हिस्सा है वो सिमुलेशन वर्क में किया जाएगा। अब सिमुलेशन क्या होता है, सो फ्रेंड्स आइए उसको भी जान लेते हैं। सिमुलेशन एक ऐसा विज्ञान है जिसके जरिए कंप्यूटर में प्रतीकात्मक चीज़ों के इस्तेमाल से ऐसा माहौल बनाया जाता है जैसे आप वास्तविक परिस्थितियों में देख रहे हैं। फ्रेंड्स इसे आसान वर्ड दिए जाएं तो इमेजिनेशन थ्री डी व्यू, जो अपना सिमुलेशन है उसे इमेजिनेशन थ्री डी व्यू बोलते हैं। सो फ्रेंड्स आई होप आपको सिमुलेशन पद्धति भी समझ में आई होगी कि आने वाले समय में जो मतलब कि जो 2022 में जो अप्लाई किया जाएगा, पैटर्न अप्लाई किया जाएगा नर्सिंग में, तो फ्रेंड्स वो कैसा रहेगा। अब फ्रेंड्स जो इन्फॉर्मेशन थी वो आप तक शेयर की गई है। यदि आपको अच्छी लगी है न्यूज़ तो प्लीज़ अपने दोस्तों तक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें and thanks for watching friends.